हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? मैं Gulfam and welcome back to my channel. तो यार अपने keyboard Casio C T X eight seventy in में बहुत ढेर सारे कमाल के फीचर्स मिलते हैं। उन्हीं में से एक फीचर होता है कीबोर्ड रिकॉर्डिंग, यानी इस कीबोर्ड में हम लोग बिना किसी एक्सटर्नल डिवाइस कनेक्ट किए ही इंटरनल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। डिस्प्ले के नीचे यहाँ पे एक बटन मिल जाएगी, ये वाली बटन देखिए, यहाँ पे रिकॉर्ड स्टॉप लिखा हुआ है। यही वाली बटन अगर हम यूज करें तो इस कीबोर्ड में हम लोग रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। रिकॉर्डिंग करना बड़ा आसान है, उसके लिए आप मेरी वीडियोस देख के सीख सकते हैं कि इंटरनल रिकॉर्डिंग कैसे करते हैं। लेकिन जब आप रिकॉर्डिंग कर लेंगे तो रिकॉर्ड होने के बाद वो वाला सॉन्ग जाके इस कीबोर्ड के मेमोरी में सॉन्ग बैंक के अंदर 171 से लेकर 176 तक स्टोर हो जाता है। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है 171 से 176 तक यूजर रिकॉर्ड्स, यानी आप कीबोर्ड में जो भी रिकॉर्ड किए रहेंगे आपको सॉन्ग बैंक के अंदर मिल जाएगा। और सॉन्ग बैंक हमको इस बटन से एक्सेस होता है। यहाँ पे देखिए लिखा है सॉन्ग बैंक, इसी बटन को एक बार हम क्लिक कर देते हैं तो सारे सॉन्ग्स इस कीबोर्ड में जो पहले से बना के रखे गए हैं वो हमको मिलने लगते हैं। लेकिन जो भी सॉन्ग आप रिकॉर्ड करेंगे उसको इस कीबोर्ड में यूज कर सकते हैं जब आपका मन चाहे। अगर आप उसको बाहर भेजना चाहते, किसी डिवाइस में, लैपटॉप में, मोबाइल में भेजना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको इस कीबोर्ड से किसी डिवाइस में ट्रांसफर करना पड़ेगा। तो उसके लिए हम pendrive कनेक्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस कीबोर्ड में pendrive पूरी तरह से सपोर्ट करता है, तो उस सॉन्ग को जो हमने रिकॉर्ड किया है उसको हम लोग अपने pendrive में भेज के जहां चाहे तहां यूज कर सकते हैं। तो वही काम कैसे कर सकते हैं, यानी रिकॉर्डेड सॉन्ग को pendrive में कैसे भेज सकते हैं, मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो चलिए जल्दी से अपने कीबोर्ड को ऑन कर लेते हैं। ऑन होते बाय डिफॉल्ट सारी सेटिंग्स, डिफॉल्ट सेटिंग्स कीबोर्ड में लगी रहती हैं। अभी मैं ये वाली सॉन्ग बैंक बटन दबाऊं तो देखिए सबसे पहला सॉन्ग बैंक में ट्विंकल ट्विंकल आ गया। अब यहीं से मैं अगर माइनस वाली बटन दबा दूं तो सबसे लास्ट वाला सॉन्ग बैंक आ जाएगा 176 नंबर का। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है एम एल टी रिकॉर्ड 5। अब अगर मैं ये वाली स्टार्ट स्टॉप बटन दबाऊं तो कुछ भी नहीं चलेगा, क्योंकि इसमें मैंने कुछ रिकॉर्ड नहीं किया है। लेकिन इसी के पीछे मैं चलते जाऊं तो 173 और 172 नंबर पे जो सॉन्ग्स हैं वो रिकॉर्डेड है, मैंने पहले से रिकॉर्ड करके रखा है। अगर मैं इसको प्ले करके आपको सुनाऊं, मतलब 172 नंबर पे हमारा गाना है जो भी मैंने रिकॉर्ड किया है। अब इसी को मैं भेजना चाहता हूँ अपने pendrive में, तो मेरे पास ये चार जी बी की सैनडिस्क की pendrive है, इसी में मैं ट्रांसफर करना चाहता हूँ यही वाले 172 नंबर के रिकॉर्डेड सॉन्ग को। तो इसके लिए मैं जल्दी से जहाँ पे pendrive लगता है वहाँ पे pendrive को कनेक्ट कर लेता हूँ। कनेक्ट करते ही देखिए डिस्प्ले पे यहाँ pendrive यूएसबी फ्लैश करने लगा। आप डिस्प्ले पे ध्यान से देखिए, यहाँ पे यूएसबी फ्लैश कर रहा है, मतलब यूएसबी या pendrive कनेक्ट हो चुका है। अब जब इतना काम हो जाए तब क्या करना है, आप ध्यान से देखिएगा। अगर आपके मेमोरी कार्ड में कोई इंपॉर्टेंट डेटा नहीं तो सबसे पहले अपने मेमोरी को फॉर्मेट कर लीजिए। फॉर्मेट करने के लिए क्या करते हैं, फंक्शन बटन को एक बार प्रेस करेंगे, फिर यहाँ से दो नंबर वाली बटन दबा के दो बार मीडिया पे चले जाएंगे, फिर सिक्स नंबर वाली बटन से एंटर करेंगे, लोड लिख के आ जाएगा। इसके बाद तीन नंबर वाली बटन दबाते जाएंगे, फॉर्मेट लिख के आ जाएगा। जब फॉर्मेट आ जाए तब एंटर कर लीजिए, तो और कह दे तो प्लस वाली बटन दबा के फॉर्मेट कर लीजिए। देखिए कह रहा है वेट, थोड़ा देर रुक जाइए, ये pendrive पूरी तरह से फॉर्मेट हो जाएगी। जब फॉर्मेट हो जाएगी तब कंप्लीट लिख के आ जाएगा, थोड़ा सा टाइम लेता है, इसको होने दें। ये देखिए कंप्लीट लिख के आ गया, मतलब pendrive पूरी तरह से फॉर्मेट हो चुकी है। और जब फॉर्मेट हो जाती है तो एक कीबोर्ड अपने आप से pendrive में एक फोल्डर बना देता है म्यूजिक डेट नाम का। जब भी आप कंप्यूटर में लगा के pendrive देखेंगे तो उसमें म्यूजिक डेट नाम का फोल्डर आपको मिल जाएगा। अब मैं इस कीबोर्ड से जो रिकॉर्डेड सॉन्ग है उसको भेजना बताता हूँ, तो उसके लिए क्या करते हैं, ये फॉर्मेट तो दिख ही रहा है, दो नंबर वाली बटन मैं दबाऊं तो देखिए सेव लिख के आ जाता है। जब ये सेव ऑप्शन दिखने लगे तो यहाँ पे इंटर कर लीजिए। देखिए लेसन आर आ रहा है, इसके आगे तीन नंबर दबा के जाइए, M L T R E C आ गया, मतलब ये रिकॉर्डेड सॉन्ग वाली लिस्ट है। इसी में मैं अगर छह नंबर वाली बटन दबाकर इंटर करूं तो देखिए 172 नंबर का सॉन्ग आ गया। मेरे 172 में कोई रिकॉर्डेड सॉन्ग तो है ही। अब अगर ये वाला रिकॉर्डेड सॉन्ग मैं अपने pendrive में भेजना चाहता हूँ तो बस एक बार छह नंबर वाली बटन दबाकर इंटर कर लेता हूँ तो देखिए ऐसे कुछ लिख के आने लगेगा। फिर से मैं इंटर कर लेता हूँ तो देखिए कह रहा है श्योर। अब मैं प्लस वाली बटन दबाकर जैसे ही एस करूंगा तो ए कंप्लीट हो गया, यानी ट्रांसफरेंस कंप्लीट हो गया। अपने कीबोर्ड से वो वाला रिकॉर्डेड सॉन्ग मेमोरी कार्ड में पूरी तरह से कॉपी हो गया। अब उसको हम लोग अपने कंप्यूटर में लगा के देखते हैं आया कि नहीं। अब मैं इस pendrive को अपने कंप्यूटर में लगा लेता हूं और देखिए pendrive को कंप्यूटर ने रीड कर लिया। अब मैं इस pendrive को ओपन करूं यहाँ फोल्डर से तो देखिए यहाँ पे एफ नाम की मेरी pendrive है, तो एफ को ओपन करते ही म्यूजिक डेट लिख के आ गया। आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा म्यूजिक डेट। यही फोल्डर होता है जो कीबोर्ड अपने आप से बना देता है। इसको मैं क्लिक करूँ तो देखिए इसके अंदर वही रिकॉर्डेड सॉन्ग है जो मैंने ट्रांसफर किया था, M L T R E C zero one लिखा हुआ है, यानी ये पहला रिकॉर्डेड सॉन्ग है जो मैंने भेज लिया अपने कीबोर्ड से pendrive में सक्सेसफुली। तो आप जितना रिकॉर्डेड सॉन्ग चाहें भेज सकते हैं। ये पूरा ट्रांसफरेंस का प्रोसेस है। अगर आपको समझ में नहीं आया तो वीडियो को फिर से पीछे करके देखें, पूरा प्रोसेस आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा।